अज हम कार्येपत्र 17 करेंगे जिसमें हम हिंदी का पार्ट बस की यात्रा पढ़ेंगे तो आज ही हमारी 8 वी वक्षीट है तो आईए बच्चो आज हम व्यंग पढ़ेंगे बस की यात्रा का तीसरा भाग इंजन सचमुछ श्टार्ट हो जाता है ऐसा जैसे सारी बस ही इंजन है और हम इंजन के भीतर बैठे हैं कार्ट बहुत कम बचे थे सारे कार्ट तूट चुके थे बस के जो बचे थे उनसे हमें बचना था जो बचे थे उनके तूटने से हमें दूर बैठना पड़ता था क्योंकि ताकि हम उनसे बस सके हमें फॉरन खिड़की से दूर सरग गए हम खिड़की से दूर बैटे इंजन जो था वो चलता जा रहा था हमें लग रहा था कि हमारी सीट के नीचे ही इंजन है उन्हें लगा कि उनके नीचे ही इंजन है बस सच मुझ चल पड़ी पर जो बसती वो चल गई हमें लगा कि गांधी जी के आसयोग और सवीने अवाग्या अंदोलन के वक्त अवश्य जवान रही होगी इसे ट्रेनिंग मिल चुकी है हर हिस्सा दूसरे हिस्से को चलने में सयोग कर रहा था पूरी बस सवीने अवग्या अंदोलन के गोर से दुज़श चुकी है सीट की बोड़ी से आसयोग चल रहा है कभी लगता सीट बोड़ी को चोड़कर आंगे निकल जाएगी और कभी लगता कि सीट को चोड़कर बोड़ी आंगे निकल जाएगी आठ दस मील चलने पर सारे भेदवाव मिट गए ये समझ में नहीं आता कि हम पर सीट बैटी है या हम सीट पर बैटे हैं तो ये था अब नए शब्ट सभीने अवाग्यां अंदोलन ये गांदी जी जो आरा चलाया गया 1930 का एक अंदोलन है ट्रेनिंग माने सीख, दौर माने जमाना और आसायोग मतलब साथ ना देना अब भेदवाव माने अंतर अब कोश्यंस ऐसा जैसे सारी बस ही इंजन और हम इंजन के भीतर बैटे हैं लेखक ने ऐसा क्यों कहा लेखक जैसे ही बस में बैटे और बस का इंजन चालू हो गया तो बस के इंजन के शोर और कमपन से पूरी बस हिनने लगी बस के इंजन का शोर पूरी बस में गूज रहा था बस की खिडकियों के शीशे बुरी तरह हिन रहे थे हलाकि बसके अधिकान सी से तूट चुके थे जो बचे थे वो इंजन के चालू होने पर हिनने लगे और उनसे किसी को चोटना लगे इसका खत्रा था लेकक का ऐस अप्रितीत हो रहा था कि जैसे उसकी सीट के नीचे इंजन हो इन सब कारणों से लेकक को लगा कि वो बसके अंदर वो बसके इंजन में बैठे हैं अब दूसरा प्रशन की सवीने अवाग्या अंदोलन 1930 में महत्मा गांदी के नित्रित्व में अंग्रेजी सरकार से आसहयोग कर स्वाधीनता प्राप्त करने के लिए किया था इसमें अंग्रेजी सरकार के साथ सहयोग ना करने की भावना थी लेखक ने सवीने अवाग्या का उप्योग बसके समदर्ब में किया है समझा कर बताईए तो लेखक ने बस पर व्यांग्या करते हुए कहा है कि हम लगा कि ये बस मात्मा गांधी के आसयोग अंदोलन और सवीने सव्यग अंदोलन के समय अवश्य जवान होगी क्योंकि बसका हर एक हिस्सा एक दूसरे का आयोसयोग आसयोग करता है अब आंगे आपको प्रस्तत गद्याश में तीन शब्द ठूनने हैं जो कि अंग्रेजी में तो बस, ट्रेनिंग, बोडी, इंजन और स्टार्ट आदी अब आंगे गतिविदी आसयोग अंदोलन वा सवीने अवाग्या अंदोलन के बारे में आपको जानकारी एकत्रित करनी है इस गतिविदी में आप किसी भी इतियास की पुस्तक का या बडो की साहता का इस्तमाल करके कर सकते हैं तो आप ये खुद करेंगे यहाँ पर ये वक्षीट खतम होती है अब हम मिलेंगे नेक्स वक्षीट के साथ तब तक के लिए बाहे